Hello to students, uh, I welcome you again in this video. Student, this is the last exercise uh, of pair of linear equation in two variables, chapter 10th class NCERT, and this is very important exercise. Students, ये इस EXERCISE को ऑप्शनल EXERCISE कहते हैं और अब टेंथ स्टैंडर्ड में जितनी भी एनसीईआरटी की ऑप्शनल एक्सरसाइजेज हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपको बहुत केयरफुली इनको देखना चाहिए। इन ऑप्शनल एक्सरसाइजेज से एक या दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट मिलते ही हैं फाइनल एग्जाम्स बोर्ड में। तो देखिए इस ऑप्शन का फर्स्ट क्वेश्चन है, आ, आप देख सकते हैं जो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, द एज ऑफ, देखिए आप देख सकते हैं the age of two friend Annie and Biju differ by three years. दो फ्रेंड्स हैं एनी और बीजू, उन दोनों की एज में डिफरेंस दिया गया है। तो हमने क्या, देखिए स्टूडेंट जितने भी वर्ड प्रॉब्लम होती है ना लीनियर की, आप उसका लास्ट लाइन देखिए कि उसने हमसे क्वेश्चन क्या पूछा है, आपको वही वेरिएबल लेट करना है। जैसे देखिए लास्ट क्वेश्चन है find the ages of Annie and Biju, तो हमने क्या लेट किया, let the ages of Annie and Biju be X year and Y year. सबसे पहले यही लेट कर लिया। अब उसके बाद देखिए क्या बोल रहा है, आप देखो ये थोड़ा सा कंफ्यूज करेंगे। एनीज के तो फादर ले लिए धर्म, धर्म जो है वो एनी के फादर है, एंड जो बीजू की सिस्टर है वो उनका नाम है कैथी। तो इन्होंने एक नई रिलेशनशिप दी है, Dharam is twice as old as Annie and Biju is twice as old as his sister Kathy. तो हमने क्या किया, देखो हमने सपोज कर लिया, पहले तो केस वन देखिए, सपोज कर लिया कि बीजू जो है ना वो एल्डर देन एनी है, क्योंकि देखो एक दोनों में से तो एक बड़ा होगा, तो हमने केस को मान लिया कि बीजू जो है एनी से बड़ी है, तो वाई एक्स से बड़ा हो गया। तो पहली क्वेश्चन क्या है, क्योंकि पहले में दिया है कि दोनों की एज का डिफरेंस है थ्री ईयर्स, तो पहली क्वेश्चन बन गया वाई, देखिए y minus x equal to three, equation number one. आप देख सकते हैं वाई <clears throat> हमने अच्छे से ले लिया है। अब स्टूडेंट देखिए हमारी पहली इक्वेशन आ गई है ये y minus x equal to three. अब देखिए नेक्स्ट है प्रेजेंट ऑफ जो एनीज फादर है उसको जो धर्म है वो ट्वाइस है एनी के, तो यानी धर्म जो है उनके फादर जो है उनकी एज क्या हो गई टू एक्स, क्योंकि एनी की एक्स है तो धर्म की क्या हो गई टू एक्स। इसी तरह देखिए जो बीजू की सिस्टर कहती है वो जो है ना हा बीजू की जो है ना हाफ हो जाएगी, <clears throat> सॉरी। <clears throat> इसी तरह देखिए अब क्या बोल रहे हैं कि सॉरी, इसी तरह देखिए स्टूडेंट्स क्या बोल रहे हैं जी कि Biju is the twice as old as a sister. जो बीजू है ना वो अपनी सिस्टर का डबल है, राइट। तो सिस्टर क्या हुई, वो बीजू की हाफ हो जाएगी। देखिए अगर ब्रदर डबल है सिस्टर की एज का तो सिस्टर की एज ब्रदर की हाफ हो गई। तो देखिए यहाँ पर देखिए my dear friends, जो सिस्टर की एज हो जाएगी वो प्रेजेंट एज ऑफ बीजू की हाफ हो जाएगी, यानी बीजू की वाई है तो वाई का हाफ कर देंगे यहाँ पर, तो वो हो गई हमारी एज ऑफ sister. तो अब देखिए हमारी इक्वेशन है यहाँ पर my dear friend, age of Dharam minus Kathy, मतलब धर्म और कैथी का जो डिफरेंस है वो है थर्टी ईयर्स। तो इक्वेशन आ गई टू एक्स, आप देख सकते हैं हमारे पास इक्वेशन आ गई है, इक्वेशन आ गई two x minus y by two equal to thirty. यहाँ से इक्वेशन सेकंड मिलेगी और उसके बाद my dear friends जब इक्वेशन बन जाती है फिर तो आप इस चैप्टर्स को समझ चुके हैं, आपके पास एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन क्रॉस मल्टीप्लिकेशन मेथड्स हैं, आप इनसे सॉल्व करें, आंसर आएगा एनी ट्वेंटी वन ईयर और बीजू ट्वेंटी फोर ईयर्स, राइट। हम आगे चलते हैं। मेंबर है इसमें दो पर्सन है, एक कहता है कि आपके पास जितने भी पैसे हैं अगर आप मुझे हंड्रेड रुपीज़ दे दो, मुझे अपनी अपनी पॉकेट में से हंड्रेड रुपीज़ मुझे दे दो, तो मैं जो हो जाऊंगा ना आपसे डबल रिच हो जाऊंगा। और दूसरा कहता है भाई एक काम करो, आप हंड्रेड कह रहे हो ना, आप छोड़ो, आप सिर्फ मुझे टेन दे दो, टेन रुपीज़ ओनली, तो I shall be six time as rich as you, तो मैं आपका सिक्स टाइम रिच हो जाऊंगा। तो देखिए हमने, अब मैंने आपको बताया, लास्ट देख लिया करें, what is the amount of their capital. तो हमने कहा पहले पर्सन पर एक्स रुपीज़ हैं, सेकंड पर वाई रुपीज़ है। तो अब देखिए अकॉर्डिंग क्वेश्चन, एक तरफ एक्स एक तरफ वाई लिख लिया। अब एक्स में प्लस हंड्रेड हो गया, देखिए आप यहाँ पर एक्स में प्लस हंड्रेड का क्या मतलब है कि दूसरे वाले ने सौ रुपये इसको दे दिए तो इस पे एक्स रुपीज़ थे, तो अब सौ और आ गए तो एक्स प्लस हंड्रेड। तो दूसरा वाला जब सौ दे देगा तो देखो उसमें से सौ कम हो जाएंगे ना, हंड्रेड रुपीज़। तो क्वेश्चन क्या बना, जो फर्स्ट वाला है वो ट्वाइस रिच हो गया सेकंड वाले से। तो देखिए टू की मल्टीप्लाई कर दी। I hope आपको समझ में आ रहा होगा my dear friends. अब इस इक्वेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो my dear friends हमारी इक्वेशन बन जाएगी, और हमारी इक्वेशंस क्या बन गई आप देख लो कि x minus two y is equal to minus three hundred. इसी के साथ अब सेकंड, अब सेकंड क्या है, वो कहता है कि अगर आप मुझे टेन रुपीज़ दे दो, देखो दूसरे वाले पर वाई प्लस टेन हो गया आप, क्यों, क्योंकि फर्स्ट वाले ने टेन रुपीज़ सेकंड वाले को दे दिए, तो फर्स्ट वाले पे कम हो जाएंगे ना टेन रुपीज़। अगर आपकी पॉकेट में हंड्रेड रुपीज़ है और आप किसी को टेन दे दो तो आपके तो नाइन्टी रुपीज़ हो गए ना। आप जादूगर शाकाल तो नहीं है कि आपके, आपने टेन रुपीज़ भी दे दिए और आपके पास फिर भी रुपीज़ उतने ही है, ऐसा नहीं है ना। तो देखिए एक्स माइनस टेन है, तो अब वो कंडीशन क्या हमें फॉलो करनी है कि पहला जो सेकंड वाला वो सिक्स टाइम हो जाएगा फर्स्ट वाले के। तो देखिए six into x minus ten, जब इसे सॉल्व करेंगे तो इक्वेशन में आ जाएगी मेरे पास x minus six x minus y equal to seventy. My dear friends अब तो आप इसे सॉल्व कर सकते हैं और देखिए सॉल्व भी करके दिखाया गया एलिमिनेशन मेथड के लिए सेकंड इक्वेशन में टू की मल्टीप्लाई कर दी सो that variable equal हो जाए, फिर हमने एलिमिनेशन मेथड लगा दिया है। एक्स पर आएगा फोर्टी रुपीज़ और वाई पर आएगा वन सेवेंटी रुपीज़। तो एक्स जो है उस पर फोर्टी रुपीज़ है यानी फर्स्ट मेंबर पर, सेकंड पर वन सेवेंटी रुपीज़ है। ठीक है my dear friends, हम सेकंड क्वेश्चन की तरफ, थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलें। थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन में आप देख सकते हैं ये भी एक वर्ड प्रॉब्लम है। A train covered a distance at, देखिए स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले बता दूं, जब भी आप पे डिस्टेंस एंड टाइम और स्पीड की प्रॉब्लम आए ना, आप ये बस सिंपल फार्मूला याद रखिए, distance is equal to speed into time. आप आप कहेंगे सर ये तो हमने एट में पढ़ लिया था, यस, इसको मन में रखिए, इससे क्लू मिलता है। तो देखिए आपने ये कह रहा है कि अगर किसी ट्रेन की स्पीड को हम फास्टर कर दें, मतलब उसकी स्पीड जितनी भी है उसमें 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को इंक्रीज कर दें, तो वो जहाँ पहुँचनी थी ना, मतलब जिस स्टेशन पे पहुँचनी थी वहाँ पर पहुँचने में दो घंटा कम लेती है। जैसे अगर पहुँचती सिक्स आवर्स में तो फोर आवर्स में पहुँच जाती है। और सेकंड केस कह रहा है स्लोअर का कि अगर दस किलोमीटर की स्पीड कम कर दें तो अब तीन घंटे ज़्यादा लेती है, मतलब पहुँचना था पाँच घंटे में तो पहुँचेगी आठ घंटे में। तो देखिए हमने क्या करा, हमने स्पीड कर ली, लेट कर ली कि x kilometre per hour speed है, और जो टाइम को कंप्लीट करने में एंड द टाइम टेकन जो लगा वो वाई लगा। भाई हमने स्पीड एक्स ले ली और टाइम वाई ले लिया। तो देखिए डिस्टेंस क्या होगा, डिस्टेंस तो माय डियर सेम ही है ना दोनों कंडीशन में। देखिए सपोज करिए उस स्टेशन उसको पहुंचना था मेरठ से दिल्ली की बीच में, बिटवीन में, तो मेरठ से दिल्ली का डिस्टेंस तो सेम ही रहेगा, चाहे स्पीड आप कम कर दो या स्पीड को आप ज़्यादा कर दो। तो देखिए distance is equal to speed into time x y. अब देखिए इक्वेशन वन, इक्वेशन वन में यहाँ देखिए डिस्टेंस भाई एक्स में टेन की स्पीड, स्पीड क्या है एक्स, एक्स में टेन इंक्रीज कर दिया तो टाइम ज़्यादा ले रहा है, यानी टाइम को कम करना पड़ेगा वाई माइनस टू। जब एक्स प्लस टेन करा तो वाई में से दो, भाई पहले लग रहा था वाई, अब दो घंटे कम लग रहे हैं ना क्योंकि जल्दी पहुंच जाती है ट्रेन, तो वाई माइनस टू और दोनों की क्रॉस डिस्टेंस रख दिया एक्स वाई यहाँ से। तो देखिए जब दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ गई my dear friends x minus five y equal to minus ten. इसी तरह से आप सेकंड केस देखिए my dear friends. Second case में देखिए क्या बोल रहा है, अब बोल रहा है देखिए इस, इस लाइन में देखिए कि आप स्पीड को स्लोअर कर दिया, यानी कि स्पीड अगर एक्स थी उसमें से दस और कम कर दो भाई, तो अब स्पीड कम हो गई। तो देखिए जब स्पीड कम होगी तो कहीं पर पहुंचने के लिए हमें टाइम ज़्यादा लगेगा ना, तो वो तीन घंटे ज़्यादा लगता है, तो वाई प्लस थ्री और इक्वल टू डिस्टेंस, क्योंकि डिस्टेंस दोनों में एक्स वाई क्यों लिया है, क्योंकि मैंने अभी एग्जाम्पल बताया कि डिस्टेंस तो इक्वल रहेगा। तो अब सॉल्व करेंगे second equation my dear friends, मेरे पास बन जाएगी ये। जब इन दोनों से आप सॉल्व करेंगे एक्स आएगा आपका फिफ्टी और वाई आएगा twelve, my dear friends x y आ जाएगा सिक्स हंड्रेड, मल्टीप्लाई करके देखेंगे। ठीक है my dear friends, हम क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। Yes my dear friends, question number four देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर में स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि कुछ स्टूडेंट्स एक क्लास में, देखिए स्टूडेंट आप पहले एक बात समझ लीजिए, अगर आप, आप, आप सिक्स स्टूडेंट हैं तो देखिए मैंने क्या करा, एक यहाँ रख दिया, एक यहाँ, फिर सेकंड और फिर और फिर फिफ्थ और सिक्स। तो देखिए अगर मैं पूछूं कि रो कितनी बनी तो तीन रो बनी, टोटल स्टूडेंट कितने, हर रो में तीन तीन, राइट, और दो रो बनी तो टोटल स्टूडेंट सिक्स आ गए, थ्री इंटू सिक्स। इसी तरह से कुछ स्टूडेंट को हमें रो में सेट करना है। तो देखिए हमने ये बिल्कुल क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरह है। हमने कहा कि नंबर ऑफ रोज जो है वो एक्स है और नंबर ऑफ स्टूडेंट हर रो में वाई है, तो टोटल स्टूडेंट एक्स वाई हो गए ना। देखो अगर मैं कितनी भी रो लगा लूं और उस रो में कितने भी स्टूडेंट हैं, स्टूडेंट तो सेम ही रहेंगे ना। स्टूडेंट क्या आएगा, रो इंटू कॉलम, यानी कि row into number of student, तो वो आ गया एक्स वाई। अब देखिए पहली कंडीशन है, पहली कंडीशन में क्या कह रहा है वो, वो कह रहा है कि अगर आ, हम क्वेश्चन में जाते हैं, if three student are extra in row, तो देखिए रो क्या है वाई, वाई में प्लस थ्री कर दिया है। आप देखिए वाई थ्री स्टूडेंट एक्स्ट्रा है तो एक रो कम हो गई, एक्स माइनस वन हो गया। तो देखिए आप, if three student extra in a row then there would be one row less, तो एक रो कम हो गई। अब स्टूडेंट तो इक्वल ही आएंगे, चाहे रो आप कितनी कम कर लो या स्टूडेंट बढ़ा लो। तो एक्स वाई ले लिया इक्वल तो सॉल्व करेंगे, हमारी पहली इक्वेशन आ गई x three x minus y equal to three. Next देखिए आप मेरे सामने सेकंड केस है। अब कह रहा है कि if three student are less, अब स्टूडेंट क्या कम हो गए, तो देखिए y माइनस थ्री कर दिया, पहले y प्लस थ्री करा था, तो x प्लस टू यानी दो रो एक्स्ट्रा हो जाती है, तो देखिए x प्लस टू कर दिया और is equal to x y, student तो सेम ही रहेंगे। तो यहाँ से सेकंड इक्वेशन आई मेरे पास ये, इन दोनों से सॉल्व करेंगे my dear friends, elimination या सब्स्टिट्यूशन, तो आप x की वैल्यू फोर और y की वैल्यू नाइन आ जाएगी और टोटल आएंगे थर्टी सिक्स स्टूडेंट। ठीक है स्टूडेंट्स, हम question number five, yes my dear friend, देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव में आप देख सकते हैं, आ, हमारे को एक इक्वेशन दी है, angle C is equal to three angle B is equal to two angle A plus B, ये तीनों इक्वल है। तो स्टूडेंट ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, देखिए आप इसे कैसे कर सकते हैं कि आपने लेट कर लिया एंगल ए जो है एक्स है और एंगल बी वाई है। तो आप देखिए पहली कंडीशन सी कितना हो गया थ्री बी, यानी सी हो गया थ्री वाई के इक्वल, क्योंकि बी जो है वाई। अब पहली कंडीशन हम जानते हैं किसी भी ट्राइंगल में तीनों एंगल का सम जो है वन एट्टी होता है। तो फिर हमने ए एंगल बी और एंगल सी की वैल्यू रख दी, तो यहाँ से मेरी पहली इक्वेशन आ गई x plus four y equal to one eighty. इसी तरह से अब थर्ड केस देखिए, A plus B plus C, फिर से हमने वन एट्टी लिया और अब की बार सी को रख दिया है two angle A plus B, क्योंकि सी देखो थ्री बी के भी इक्वल है और two angle A plus B के भी इक्वल है। अब हमने रख दिया तो यहाँ से इक्वेशन my difference में मिली एक्स प्लस वाई सिक्सटी। जब दो इक्वेशन आ जाती है फिर तो आप सॉल्व कर लेते हैं my dear friends, आपका आंसर आना चाहिए angle A twenty, angle B forty and angle C one twenty. ठीक है my dear friends, next question की तरफ चलते हैं। यस my dear friend, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें क्या करना है, दो इक्वेशंस दिए my dear friends. इस चैप्टर में आपने ग्राफ को प्लॉट करना बहुत अच्छे से सीखा है और नाइन्थ स्टैंडर्ड में भी ग्राफ प्लॉट करना है। तो सिंपली हमें दोनों को ग्राफ प्लॉट करना है। प्लॉट करने के बाद बोल रहा है कि जो ट्राइंगल बनेगा, देखिए जो ट्राइंगल बनेगा, मान लीजिए ऐसे दो इक्वेशन जा रही हैं, तो वाई एक्सिस के साथ जो ट्राइंगल बनेगा उसके वर्टिसेस हमें दिख रहे हैं, तो तीनों वर्टिसेस आपके ये आएंगे my dear friends. आप सॉल्व करके देखेंगे, मैंने आपके हिंट के लिए वैल्यूज दे दी है पुट करके, आपको पता ही है इनको और इनको प्लॉट करना है, फिर उन लाइंस को प्लॉट करके आप ट्रायंगल देखेंगे। तो आंसर आना चाहिए zero comma minus five, zero comma minus three and one comma zero. ये क्वेश्चन आसान है इसलिए हम इसे थोड़ा जल्दी में कर रहे हैं। यस my dear friends, देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में, क्वेश्चन नंबर सेवन में देर आर फाइव पार्ट्स और हमें एक्स और वाई के लिए सॉल्व करना है। देखिए my dear friends, जब तक आपसे कहा ना जाए कि सॉल्व इट बाय ग्राफिकल और एल्जेब्रिक लाइक सब्सटीट्यूशन, एलिमिनेशन और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, तब तक आप एलिमिनेशन मेथड ही लगाएं। एलिमिनेशन मेथड बहुत ईजी होता है। एलिमिनेशन मेथड क्या होता है कि हमें किसी ना किसी एक्स और वाई के वेरिएबल को इक्वल करना है और फिर ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है। तो देखिए जैसे पहला क्वेश्चन है, हमें एक्स और वाई के लिए सॉल्व करना है। तो देखिए जब भी ऐसा क्वेश्चन हो, ये पी ए बी सी की वैल्यू जब एडेड होती है तो डिफिकल्ट लगते हैं बच्चों को। आपको सिंपली ये देखना है क्या साइन डिफरेंट है, यस वाई, वाई का साइन डिफरेंट है, एक में प्लस है पहली में और दूसरी में माइनस है, पर कॉफिशिएंट जो है अनइक्वल है, एक में क्यू है पी है। तो देखिए इक्वेशन फर्स्ट में तो मैंने पी की मल्टीप्लाई कर दी और सेकंड में क्यू की। आप देख सकते हैं कि मल्टीप्लाई करने के बाद क्या है मेरे पास, देखिए क्यों किया माय डिफरेंस, ताकि y का coefficient P Q P Q हो जाए दोनों में। तो देखिए आप इक्वेशन फर्स्ट में मल्टीप्लाई कर देंगे किसकी, पी की, और इक्वेशन सेकंड में मल्टीप्लाई कर दी क्यू की, तो मेरे पास दोनों इक्वेशन आ गई। अब इन दोनों इक्वेशन को जब मैं ऐड करूंगा माय डिफरेंस, तो देखिए पी क्यू वाई से पी क्यू वाई कट जाएगा क्योंकि एक प्लस का एक माइनस का, और यहाँ से एक्स कॉमन आ जाएगा। देखिए जब इन्हें ऐड करूंगा तो एक्स कॉमन तो P square plus Q square, और उधर भी देखिए पी क्यू से पी क्यू कैंसिल हो जाएगा तो इधर भी P square plus Q square बचेगा। तो यहाँ पर इन दोनों से ये कैंसिल हो जाएंगे, एक्स की वैल्यू वन आ गई, और एक्स की वैल्यू वन को जब मैं किसी भी इक्वेशन में पुट करूंगा तो मेरा वाई आ जाएगा minus one my dear friends. I hope आप अब सॉल्व करके देखेंगे तो आपको आएगा। Next question, yes my dear friends, seventh question second part देखिए अभी अभी हमने सॉल्व किया है, अब आप इसे सॉल्व करेंगे, आपके आंसर आना चाहिए एक्स ये आना चाहिए और बी आना चाहिए, y is equal to C A minus B plus A upon A square minus B square, ये दोनों आपके आंसर आने चाहिए। आप इधर सॉल्व करिए, अगर नहीं होता my dear friends तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को बताएंगे, मैं आपको फिर से ये सॉल्व करके भेजूंगा, राइट। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ का थर्ड पार्ट। अब देखिए my dear friends यही इक्वेशन है, अब हमें इन्होंने ए बी सी दे दिया है, तो सिंपली हम क्या करेंगे, पहले इक्वेशन नंबर फर्स्ट को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखेंगे, और स्टैंडर्ड फॉर्म में देखिए हमने यहाँ लिख लिया। माय फ्रेंड्स देखिए ये वाली स्टैंडर्ड फॉर्म ने इस इक्वेशन को कर लिया एलसीएम लेके। अब देखिए सिंपली मुझे एक्स और वाई के कोफिशिएंट इक्वल करने हैं, मान लीजिए वाई का, तो इक्वेशन थर्ड जो बनी मेरी, जो मैंने एलसीएम लेके बनाई, जो फर्स्ट को सॉल्व करके बनाया, उसमें वाई का कोफिशिएंट ए है, और जो सेकंड कंडीशन है उसमें वाई का कोफिशिएंट बी है, तो दोनों में इंटरचेंज मल्टीप्लाई कर दिया, यानी इक्वेशन सेकंड में जो थर्ड है उसमें तो बी की मल्टीप्लाई कर दी, और इक्वेशन सेकंड में किसकी कर दी, ए की।
तो देखिए हमारी दो ये नई इक्वेशन बन जाएंगी ये सर्कल में, आप देख रहे हैं। और जब मैं डियर फ्रेंड्स मैं इन्हें ऐड करूंगा तो इस ए बी वाई से ए बी वाई कैंसिल हो जाएगा और इधर आएगा। अब इधर देखिए इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, इसमें से कॉमन आ रहा है ए, तो इधर बचेगा A square plus B square, इधर भी ए स्क्वायर, तो वो दोनों कैंसिल हो जाएंगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी ए। अब एक्स को किसी भी क्वेश्चन में पुट करूंगा तो वहां से वाई की वैल्यू बी आ जाएगी। I hope आप इसे करके देखेंगे, वीडियो को प्ले एंड पॉज करके देखिए, या फिर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि अगर आपको नहीं समझ में आया। Yes my friend, question number seventh fourth part. देखिए क्वेश्चन नंबर सेवेंथ के फोर्थ पार्ट में देखिए my dear friends, हमारे को जो इक्वेशन दी है इसकी इक्वेशन सेकंड देखिए, फर्स्ट तो हमारी क्लियर है, सेकंड में ए प्लस बी की मल्टीप्लाई पहले अंदर करनी पड़ेगी एक्स से और फिर वाई से। तो देखिए इक्वेशन बन के आ जाएगी हमारे पास, ये बन के आ जाएगी A plus B X plus A plus B Y, multiply करने के बाद ए स्क्वायर बी स्क्वायर, और फिर इक्वेशन फर्स्ट को इसके नीचे लिख देंगे ऐसे। और फिर my dear friends देख सकते हैं आप वाई का कोफिशिएंट जो है ए प्लस बी है और नीचे भी ए प्लस बी है, वो कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि साइन चेंज कर दूंगा सबट्रैक्ट करने पर। और इधर देखिए इसके भी साइन चेंज हो जाएंगे। तो जब आप सॉल्व करोगे इनको, आप देखिए my dear friends यहाँ पर मिस्टेक होती है, इसके अंदर एक्स कॉमन ले लूंगा, मैं फिर से दिखाता हूँ। देखिए my dear friends यहाँ पर मैं एक्स जब कॉमन लूंगा तो इस माइनस से अंदर वाला साइन चेंज हो जाएगा, यानी A minus B plus B हो जाएगा। ए से ए कैंसिल, यहाँ आ जाएगा टू बी, और ऐसे ही इधर देखिए ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कैंसिल, और यहाँ बच गया बी और B, two B square, two B common ले लिया, वो टू बी से टू बी कैंसिल हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू ए प्लस बी आई। अब put A plus B in any equation, जब सॉल्व करेंगे तो आपकी वाई की वैल्यू ये आ जाएगी my dear friends. My dear friends अब आपको देखिए इन इक्वेशंस की बहुत ही ट्राई करना पड़ेगा, कोशिश करना पड़ेगा। आर एस अग्रवाल और आर डी शर्मा में बहुत सारे सॉल्ड एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं, आप प्लीज़ मेरी एडवाइस है कि आप उन सॉल्ड एग्जाम्पल्स को देखें। और अभी भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे एनी टाइम कभी भी कमेंट सेक्शन में भेज सकते हैं, मैं उस क्वेश्चन की वीडियो आपको बनाकर जरूर भेजूंगा। ठीक है my dear friends, हम आगे देखें, आगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस पूरी EXERCISE का, वो है सेवेंथ का फिफ्थ पार्ट। देखिए my dear friends इसमें जरा एक चीज़ देखिए और वो नोटिस करने वाले देखिए, इस इक्वेशन में सबसे ज़्यादा मिस्टेक होती है। देखिए आप देखिए जो ऊपर x का कोफिशिएंट है वो नीचे y का कोफिशिएंट है। जो इक्वेशन में फर्स्ट में x का कोफिशिएंट है वो सेकंड इक्वेशन में y का है, और जो इक्वेशन फर्स्ट में y का है वो सेकंड में x का है। ऐसी इक्वेशन को आपको देखते ही पहचान लेना है और इसका कॉन्सेप्ट है, कॉन्सेप्ट है पहले एक बार दोनों इक्वेशन को ऐड करेंगे और फिर एक बार सब्ट्रैक्ट करेंगे। My dear friends ध्यान से सुन लीजिए, पहला ये कॉन्सेप्ट है, पहले जब भी ये, जब भी दोनों के कोफिशिएंट इक्वल हों तो आपको पहले एक बार ऐड करना है और एक बार सब्ट्रैक्ट करना है। जब आप एक बार ऐड करेंगे ना तो देखिए इस तरह से हमेशा एक्स और वाई के कोफिशिएंट इक्वल हो जाएंगे। ये कॉमन लेंगे माइनस का वन वन थ्री, उधर जाके डिवाइड हो जाएगा, तो एक इक्वेशन बन जाएगी x plus y equal to three, जो पहले कॉम्प्लिकेटेड थी अब सिंपल बन गई x plus y equal to three. इसी तरह से अब एक बार सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट करने पर इक्वेशन बनेगी x minus y equal to one, और यहाँ से एक्स और वाई के लिए सॉल्व करेंगे हमारे डिफरेंस एक्स टू और वाई वन आ जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके कॉन्सेप्ट को याद रखिए, एक स्पेशल टाइप ऑफ क्वेश्चन है। नेक्स्ट यह स्टूडेंट देखिए हम इस, इस EXERCISE के लास्ट क्वेश्चन पे हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए स्टूडेंट आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, आप जानते हैं साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल जिसके वर्टिसेस सर्कल के पैरीमीटर पे लाई करते हैं उसे हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं, राइट। देखिए सारे वर्टिसेस सर्कल के पैरीमीटर को टच कर रहे हैं तो इसे साइक्लिक कहते हैं। साइक्लिक की प्रॉपर्टी होती है कि इसके ऑपोजिट एंगल का सम 180 होता है, आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में याद आ रहा होगा। तो सिंपली कुछ नहीं करना है आपको, देखो एक बार b plus d equal to one eighty कर देना है। बी की वैल्यू उन्होंने थ्री वाई माइनस फाइव दी है, वो minus seven x plus five है। जब इक्वेशन सॉल्व करोगे तो पहली इक्वेशन बन जाएगी। इसी तरह से my dear friends जब ए प्लस सी करूंगा तो वन एट्टी आ जाएगा, सॉल्व करूंगा तो इक्वेशन आ जाएगी x minus y equal to minus forty, और जब सॉल्व करूंगा my dear friends तो आपके आंसर आ जाएंगे angle A one twenty, angle B seventy, angle C sixty and angle D equal to one hundred ten. देखिए स्टूडेंट्स ये हमारी EXERCISE थी, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शनल EXERCISE. और स्टूडेंट इसी तरह से आपको अगर और वीडियोस में कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताइए। और मोटिवेट करने के लिए लाइक बटन जरूर प्रेस किया करें स्टूडेंट्स, लाइक बटन से हमें मोटिवेशन मिलती है और पता लगता है कि आपको वीडियो समझ में आ रहा है कि नहीं। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसको सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत जल्दी मिल जाए। टिल then students, जय हिंद, जय भारत।